सुराणा मटकी प्रकरण मामले में छैलसिंह को मिली जमानत। जालोर जिले का सबसे चर्चित मामला सायला तहसील के सुराणा गांव में एक निजी विद्यालय के संचालक छैलसिंह द्वारा अनुसूचित जाति के एक छात्र को थप्पड़ मारने के बाद छात्र की मौत के मामले ने काफी तूल पकड़ा था। इस मामले में अब छैलसिंह को हाई कोर्ट से राहत प्रदान करते हुए जमानत पर रिहा करने के आदेश दिए हैं। जालोर के सुराणा गांव में एक साल पहले सरस्वती विद्या मंदिर विद्यालय संचालक छैलसिंह पुत्र उग सिंह निवासी आंबा का गोलिया ने छात्र इंद्र कुमार मेघवाल को थप्पड़ मारने के बाद मामले ने तूल पकड़ा। छात्र की इलाज के दौरान मौत हो गई थी। छात्र की मौत के बाद जालोर जिले में काफी मामला गर्मा गया था। छैलसिंह को छात्र इंद्र की हत्या के मामले में पुलिस ने गिरफ्तार कर आरोप पत्र न्यायालय में पेश किया। आरोप पत्र में पुलिस ने छात्र इंद्र द्वारा छैलसिंह की मटकी को सुने की कहानी को नहीं माना। छात्र इंद्र के कान में पुरानी बीमारी होने से उसकी मौत होना माना। आरोप पत्र पेश होने के बाद भी एक साल से छैलसिंह को जमानत का लाभ नहीं मिल पाया। छैलसिंह के अधिवक्ता ने उच्च न्यायालय में जमानत प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया, जिसके अधिवक्ता ने बताया कि पुलिस अनुसंधान में छात्र इंद्र द्वारा छैलसिंह की मटकी को सुने पर थप्पड़ मारने की कहानी झूठी बताई। छात्र का उपचार करने वाले चिकित्सकों ने भी कान की पुरानी बीमारी बताई। इस आधार पर मामला परिस्थितिजन्य साक्ष्य पर आधारित होने के साथ उक्त प्रकरण के विस्तरण में लंबा समय लगने की संभावना को देखते हुए हाईकोर्ट ने हाईकोर्ट के न्यायाधिपति कुलदीप माथुर ने आरोपी छैलसिंह को जमानत पर रिहा करने के आदेश दिए हैं।